हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं सफ़ेद तिल की जानकारी लेकर आई हूँ। सफ़ेद तिल का अपना एक अलग ही महत्व है। सफ़ेद तिल स्वास्थ्यवर्धक होने के साथ ही शुभ भी माने जाते हैं और सौंदर्य में भी वृद्धि करते हैं। इनमें आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम सभी तत्व पाए जाते हैं जो लाभकारी होने के साथ खूबसूरती में वृद्धि भी करते हैं। इसमें कैल्शियम है। कैल्शियम शरीर के लिए आवश्यक मिनरल है, जिससे दांतों की सुंदरता बढ़ती है, वह दांत मजबूत बने रहते हैं। इसकी कमी से हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, वह टूटने का भय रहता है। साथ ही फास्फोरस यह मेटाबॉलिज्म को सही बनाए रखने में सहायक होता है, क्योंकि इससे ही भोजन एनर्जी में बदलता है। तिल में फास्फोरस की मात्रा अधिक पाया जाता है। इसके प्रयोग से त्वचा में चमक आती है और रंगत निखरती है। साथ ही मैग्नीशियम यह शरीर के लिए एक आवश्यक मिनरल है। यह नई कोशिकाओं के निर्माण में सहायता करता है और उम्र बढ़ने से शरीर की कोलेजन की मात्रा कम होने लगती है, जिससे चेहरे पर फाइन लाइन नज़र आने लगती है। इसके प्रयोग से आप लंबे समय तक जमा और खूबसूरत बने रहते हैं। यह मांसपेशियों को भी स्वस्थ रखता है। साथ ही आयरन आयरन का प्रचुर मात्रा में सेवन करने से सौंदर्य में वृद्धि होती है, क्योंकि इससे त्वचा में लालिमा बनी रहती है, जिससे चेहरे की सुंदरता बढ़ जाती है। आयरन की कमी एनीमिया हो जाता है। इस बीमारी से ग्रस्त इंसान का चेहरा पीला पड़ जाता है और नाखून भी टूटने लगते हैं। इंसान में चुस्ती फुर्ती नहीं रहती। साथ ही तिल का प्रयोग बालों के लिए वरदान साबित हो सकता है। तिल के तेल का प्रयोग या फिर प्रतिदिन थोड़ी मात्रा में तिल खाने से बालों का असमय पकना व झड़ना बंद हो जाता है। तिल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें कई प्रकार के प्रोटीन, कैल्शियम, बी कॉम्प्लेक्स और कार्बोहाइड्रेट आदि तत्व पाए जाते हैं। तिल को दूध में भिगोकर उसका पेस्ट चेहरे पर लगाने से चेहरे पर प्राकृतिक चमक आती है और रंग भी निखरता है। इसके अलावा तिल के तेल की मालिश करने से भी त्वचा कांतिमय हो जाती है। तिल खाने से कब्ज की समस्या नहीं होती है। साथ ही काले तिल को चबा चबा कर खाने के बाद ठंडा पानी पीने से बवासीर से लाभ होता है। इससे पुराना बवासीर भी ठीक हो जाता है। और तिल का काढ़ा बनाकर लगभग 100 मिलीग्राम सुबह और शाम पीने से मासिक धर्म समय से आने लगता है। शरीर के किसी भी अंग की त्वचा के जल जाने पर तिल को पीसकर घी और कपूर के साथ लगाने पर आराम मिलता है और घाव भी जल्दी ठीक हो जाता है। सूखी खांसी होने पर भी तिल को मिश्री व पानी के साथ सेवन करने से लाभ मिलता है। इसके अलावा तिल के तेल को लहसुन के साथ गर्म करके गुनगुने रूप में कान में डालने पर कान के दर्द में भी आराम मिलता है।
और तिल का तेल लगाने से रूसी भी खत्म हो जाती है। तिल के बीज में पाए जाने वाले प्राकृतिक तेल हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करते हैं। इससे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पर तनाव कम होता है और विभिन्न हृदय समस्याओं को रोकने में मदद मिलती है। तिल में आवश्यक विटामिन और खनिज पाए जाते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट कैंसर के खतरे को कम करने के लिए जाने जाते हैं। साथ ही तिल के लाभ डायबिटीज़ को भी नियंत्रित रखते हैं। इसमें फाइबर परिपूर्ण होते हैं। फाइबर पाचन को स्वस्थ रखने के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व होता है। फाइबर धमनियों और रक्त वाहिकाओं से खतरनाक एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे दिल का दौरा और स्ट्रोक आदि कम होने की संभावना हो जाती है। तिल के बीज में मौजूद तांबे की उच्च मात्रा जोड़ों, हड्डियों और मांसपेशियों में सूजन कम करने के लिए जानी जाती है। इससे गठिया के कारण होने वाले दर्द को कम किया जा सकता है। साथ ही तांबा रक्त वाहिनियों, हड्डियों और जोड़ों को मजबूत करने के लिए एक आवश्यक खनिज है। इसलिए शरीर में तांबे की उचित मात्रा ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने में मदद करती है और यह सुनिश्चित करती है कि पूरे शरीर की अंग प्रणालियों को ठीक से कार्य करने के लिए पर्याप्त ऑक्सीजन मिलता रहे। साथ ही त्वचा संबंधी विकारों में तिल के तेल से रोज़ाना मालिश करें, इससे त्वचा की खुश्की दूर हो जाएगी और त्वचा चमकदार बनेगी। तो फ्रेंड, इस तरह से तिल की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं। धन्यवाद।